नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। Dog पार्ट टू वीडियो मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है करके। तो पहले पार्ट में ही आपने सिर बनाना सीखा था और ये बॉडी बनानी सीखी थी। अब मैं आपको ईयर कान कैसे बनाने हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो इसके लिए सबसे पहले हमने बनानी है मैजिक चैन। ये देखिए एक बना रखा है, मैं दूसरा आपको कैसे बनाना है वो सिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने बनानी है मैजिक चैन। ये बना लेते हैं हम मैजिक चैन। ये देखिए ये मैंने बना ली है मैजिक चैन। अब हमने इसके अंदर बनाने हैं सिक्स सिंगल क्रोशे, छः सिंगल क्रोशे बनाएंगे। One two three four five six. इसके बाद हम यहाँ पर लगा लेंगे पिन। देखिए ये मैंने पिन लगा ली लास्ट के फंदे में। अब हमने करना है पहले फंदे में दो सिंगल क्रोशे, हर फंदे में दो दो सिंगल क्रोशे करने हैं, टू टू सिंगल क्रोशे। तो यहाँ पर टोटल हो जाएंगे बारह फंदे। वन सिंगल क्रोशे, इसी फंदे में हम एक और सिंगल क्रोशे करेंगे, टू टू सिंगल क्रोशे बना लिए मैंने। उसके सेकंड फंदे में भी हम टू सिंगल क्रोशे करेंगे, वन, इसी में एक और टू, ये टू कर लिए। अब ऐसे ही हम पूरे राउंड में टू टू सिंगल क्रोशे करेंगे। ये देखिए मैंने कर लिया है ये। अब इसके बाद हमने करना है तीसरे राउंड में पहले फंदे में एक सिंगल क्रोशे, वन सिंगल क्रोशे, और दूसरे फंदे में करेंगे हम two single crochet, one two, two कर लिए। ये सेम यही पूरे राउंड में करना है। पहले में वन सिंगल क्रोशे, दूसरे फंदे में two single crochet, one two, इस तरीके से करना है। ये राउंड भी कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ पे टोटल हो गया अट्ठारह फंदे, एटीन फंदे। अब हमने करना है पहले फंदे में वन सिंगल क्रोशे, दूसरे फंदे में भी वन सिंगल क्रोशे, एक सिंगल क्रोशे, तीसरे फंदे में करने हैं टू सिंगल क्रोशे, वन, इसी फंदे में एक और टू सिंगल क्रोशे, दो सिंगल क्रोशे। अब सेम यही पूरे राउंड में करना है। देखिए ये राउंड भी कंप्लीट हो गया। अब टोटल यहाँ पर हो गए हैं ट्वेंटी फोर फंदे, चौबीस फंदे। अब हमने चौबीस ही फंदे रखने हैं दो राउंड तक, दो राउंड तक, टू राउंड तक हमने एक एक सिंगल क्रोशे ही करना है, हर फंदे में एक एक। इसलिए मैंने ये पिन भी नीचे लगा रखी है। इस तरीके से हम एक एक सिंगल क्रोशे कर लेंगे दो राउंड तक।
देखिए ये राउंड भी कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे टोटल चौबीस ही फंदे हैं, चौबीस थे तो चौबीस ही हैं, यहाँ पे ना बढ़ाए हैं ना घटाए हैं, फंदे कम किए हैं। अब हमने करना है चार फंदों में एक एक single crochet, one single crochet, one two three four, four फंदों में एक एक सिंगल क्रोशे कर लिया, वन सिंगल क्रोशे। अब हमने एक फंदा यहाँ पे कम कर लेंगे, इस तरीके से हम यहाँ पे कम कर लेंगे फंदा तीनों के अंदर से, इस तरीके से। सेम यही हमने पूरे राउंड में करना है, चार फंदों में एक एक सिंगल क्रोशे, टू थ्री फोर, फिर हमने फंदा एक कम कर लेना है। फिर यहाँ पे टोटल रह जाएंगे बीस फंदे, ट्वेंटी फंदे। देखिए मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया। अब मैंने पिन फिर से नीचे लगा ली है क्योंकि हमने टू राउंड, दो राउंड तक फिर हमने एक एक सिंगल क्रोशे ही करना है, वन सिंगल क्रोशे। इस तरीके से टू राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे करेंगे। तो मैंने दो राउंड एक एक बना लिए हैं। अब हमने करना है तीन फंदों में एक एक सिंगल क्रोशे, थ्री फंदों में one single crochet, one two three, three फंदों में वन वन सिंगल क्रोशे कर लिया। अब हमने एक फंदा यहाँ पे कम करना है, ये फंदा कम कर लिया। सेम यही पूरे राउंड में करना है। फिर यहाँ पे रह जाएंगे सोलह फंदे, सिक्सटीन फंदे रह जाएंगे। देखिए फिर से मैंने ये पिन नीचे लगा ली क्योंकि अब हमने फिर हमने दो राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे ही करना है। इस तरीके से वन सिंगल क्रोशे करना है टू राउंड तक, इस तरीके से। देखिए टू राउंड मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। अब हमने करना है दो फंदों में एक एक single crochet, one one single crochet, फिर एक फंदा हमने कम करना है यहाँ पे, इस तरीके से। सेम यही पूरे राउंड में करना है। फिर यहाँ पे रह जाएंगे बारह फंदे, टोटल ट्वेल्व फंदे। तो ये रो भी कंप्लीट हो गई। इसके बाद हमने सिक्स टाइम टॉक कर लेना है। तो यहाँ पे टोटल रह जाएंगे सिक्स फंदे, हमने करते जाना है, ये सिक्स फंदे रह जाएंगे फिर यहाँ पे। तो ये रो भी कंप्लीट कर लेंगे। ये रो भी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे सिक्स फंदे रह गए हैं। अब हम यहाँ पे लास्ट में फंदा यहाँ पे जोड़ लेंगे, स्लिप स्टिच कर लेंगे और ये तागा हम कट कर लेंगे थोड़ा सा बड़ा, ताकि हम इसी से सिल, सिलाई भी कर लेंगे। इतना बड़ा तागा मैंने कट कर लिया है, तो ये कंप्लीट हो गया है। देखिए अब मैं आपको ये पैर कैसे बनाना है वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम बनाते हैं वाइट कलर से मैजिक चैन बनाएंगे। इस तरीके से हम बना लेते हैं मैजिक चैन।
मैजिक चैन बनाने के बाद हमने बनानी है इस रिंग के अंदर six single crochet, one two three four five six. यहाँ पर अब हम पिन लगा लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे पिन लगा ली। अब हमने करना है हर फंदे में दो दो single crochet, two two single crochet यहाँ पे हो जाएंगे। फिर बारह फंदे, ट्वेल्व फंदे, वन, इसी फंदे में एक और टू, इस तरीके से हमने वन टू पूरे राउंड में करने हैं और यहाँ पे ट्वेल्व फंदे हो जाएंगे। तो ये रो कंप्लीट हो गई है। अब हमने करना है पहले फंदे में एक सिंगल क्रोशे, वन सिंगल क्रोशे, दूसरे फंदे में टू सिंगल क्रोशे, वन, इसी फंदे में एक और टू सिंगल क्रोशे, सेम यही पूरे राउंड में करना है। ये मैंने पिन अब नीचे लगा ली। अब यहाँ पर टोटल हो गया अट्ठारह फंदे। अब हमने एक राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे करना है हर फंदे में, वन राउंड तक एक एक single crochet, one one single crochet करना है इस तरीके से। देखिए ये रो भी कंप्लीट हो गई। अब हमने फंदे कम करने हैं यहाँ पे, तो हम सिक्स टाइम टॉक करेंगे, फंदे कम करेंगे। One two three four five six, और बचे हुए सिक्स फंदों में हमने एक एक सिंगल क्रोशे करना है। One single crochet, one two three four five six. अब हमने यहाँ पर टोटल हो गए हैं बारह फंदे। अब हमने फिर थ्री टाइम टॉक करना है, फंदे कम, वन टू थ्री, और बचे हुए सिक्स फंदों में एक एक सिंगल क्रोशे करेंगे, वन वन सिंगल क्रोशे। तो यहाँ पर टोटल रह जाएंगे नाइन फंदे, नौ फंदे। तो यहाँ पे टोटल रह गए हैं नाइन फंदे। अब हमने ये यहाँ से यहाँ तक दस राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे ही करना है। ये टेन राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे करेंगे हर फंदे में। यहाँ से हम धागा जॉइंट कर लेंगे, ये इस तरीके से धागा जॉइंट करेंगे हम ये।
इस तरीके से जब तक टेन राउंड नहीं हो जाते हैं तब तक हम एक एक सिंगल क्रोशे ही करेंगे हर फंदे में, इस तरीके से। देखिए मैंने दस राउंड बना लिए टेन राउंड तक। अब हमने यहाँ पर लास्ट में जोड़ लेंगे और तागा हम थोड़ा बड़ा सिलने के लिए भी कट कर लेंगे, इतना बड़ा तागा, और हमने इसको ऐसे निकाल लेना है। अब देखिए ये दोनों पैर बनके हो गए तैयार। आपको टोटल चार पैर बनाने हैं, तो सेम पीछे का पैर भी सेम इसी तरीके से बनाना है। यहाँ पे टेन राउंड किए थे, यहाँ पे one one two three, three round ही करने हैं। तो एक और सेम ऐसे ही थ्री राउंड करके बना लीजिए। अब मैं आपको पूंछ बनानी सिखाती हूँ, टेल कैसे बनानी है। तो वो हम बनाएंगे वाइट कलर से। तो हमने मैजिक चैन बनानी है, इस तरीके से हम बनाएंगे मैजिक चैन। फिर हमने बनानी है six single crochet, two three four five six. इसके बाद हमने चार राउंड फोर राउंड तक एक एक सिंगल क्रोशे ही करना है हर फंदे में, जब तक फोर राउंड नहीं हो जाते हैं। ये देखिए मैंने फोर राउंड बना लिए। हमने ना इसमें फंदा बढ़ाना है ना कम करना है, सिर्फ सिक्स फंदे लेने हैं और फोर राउंड तक वन वन सिंगल क्रोशे कर लेना है। ये देखिए बनके हो गई है कंप्लीट। इसके लिए भी हम थोड़ा बड़ा धागा कट करेंगे ताकि हम इससे ही सिल, सिलाई कर लेंगे। देखिए इन सभी में आपने थोड़ी थोड़ी कॉटन कॉटन भर लेनी है, ज़्यादा टाइट नहीं, लूज लूज हमने सॉफ्ट टॉय बनी जिससे हल्के से कॉटन भरनी है। इस तरीके से भरेंगे हम। ये देखिए इस तरीके से। तो ये सभी में भर लेनी है कॉटन। ये देखिए सभी चीज़ बनके हो गया है कंप्लीट। अब मैं आपको सिलना बताऊंगी कि सिलना किस तरीके से है। देखिए हम सबसे पहले हम सुई में तागा डालेंगे, इसमें तागा डाल लेते हैं।
इस तरीके से धागा डाल लेंगे। इसके बाद हमने सिलाई करनी है, इसको यहाँ पे सिलाई करनी है इस तरीके से, इस तरीके से सिलाई करनी है। ये ये देखिए, अब हम सिलाई करते हैं इस तरीके से। हमने एक इससे यहाँ से लेना है तो एक हमने यहाँ से उठाना है। देखिए एक नीचे फंदा उठाना है यहाँ से और ऊपर से उठाना है इस तरीके से, यहाँ से उठाना है और ये नीचे से उठाना है, यहाँ से इस तरीके से हम ये इसको पूरे गोल शेप में सिल लेंगे, यहाँ से यहाँ तक इस तरीके से। ये तो हमने सिलाई कर ली चारों तरफ, और जो ये है यहाँ इस धागे से भी इसको अच्छे से सिलाई कर लेंगे यहाँ पे। इसके बाद हमने इस तरीके से पैर लगाना है यहाँ पर, और ये वाला पैर सिल लेना है, एक इधर एक इधर। तो हम इधर पे इस तरीके से पैर सिलेंगे। ये दो फंदे हमने यहाँ से लेने हैं, दो ये, और फिर यहाँ पे इस तरीके से सिल सिलाई कर लेनी है। दो यहाँ से लेने हैं और यहाँ सिलाई कर लेनी है। ये देखिए इसी तरीके से हम दूसरा पैर भी सिलाई करेंगे। देखिए दूसरा पैर भी इसके यहीं से सिलेंगे, थोड़ी सी गैपिंग रखनी है हमने और ऐसे ही सिलाई कर लेनी है। ये सिलाई कर ली। अब हमने ये वाला पैर इस तरीके से इसकी सीट में इस शेप में रख के सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर करेंगे हम फंदा यहाँ से एक यहाँ से लेंगे, इस तरीके से लगाना है और फिर सिलाई करनी है हमने। देखिए। ये देखिए अब सेम दूसरा पैर हम इधर साइड लगाएंगे, इधर साइड सिलाई करेंगे यहाँ इस तरीके से। देखिए चारों पैर सिलाई कर लिए। अब यहाँ पे हमने सिलनी है पूंछ, तो हम ये पीछे की तरफ यहाँ पे हम इसकी पूंछ सिल लेंगे इधर इस तरीके से।
इस तरीके से गोल शेप में हमने पूंछ सिल लेनी है। देखिए मैं कान सिलना बताऊंगी आपको। कान हमने यहाँ पर सिलना है। इस तरीके से हम यहाँ से लेंगे दो फंदे और नीचे से उठाएंगे। हमने यहाँ से लेना है और नीचे से उठाना है। इस तरीके से सिलाई कर ली तो ये कान की सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए अब हमने दूसरा कान सेम इसी सीध में यहाँ पे सिलना है। तो हम दूसरे कान की भी सिलाई कर लेंगे। देखिए दूसरा कान भी सिलाई कर रही हूँ मैं दूसरे कान की। तो ये दूसरे कान की भी सिलाई हो गई। ये देखिए दोनों कान मैंने सिलाई कर ली है यहाँ पे। देखिए मैं आपको आँख कैसे बनानी है वो मैं बताती हूँ। तो आँख बनानी है हमने यहाँ पे दूसरे राउंड में जो हमारा ये ये वाला कलर है इसमें वन टू यहाँ पे, यहाँ से हमने थोड़ा सा उठाना है और इसमें वन टू फिर हमने निकाल लेना है इस तरीके से। ये देखिए आँख बन के हो गई है कंप्लीट। अब हम दूसरी आँख बनाएंगे इधर। ये देखिए और दूसरी आँख हमने इधर साइड में बनानी है सेम इसी तरीके से। अब मैं आपको ये आईब्रो बनाऊँ बनानी सिखाती हूँ। वन टू छोड़ के हम यहाँ पे इसको निकाल लेंगे तागे को नीचे की तरफ और फिर इधर वाली आँख के लिए इधर साइड में कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हमने बनानी है और ये इधर साइड की भी बनाएंगे हम। देखिए यहाँ पे अब मैं आपको नोज बनानी सिखाऊंगी किस तरीके से बनानी है। इस तरीके से हमने दोनों आँखों की सीध में नीचे की तरफ इस तरीके से धागा लेना है हमने। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए ये देखिए, इस तरीके से हम नोज बनाते हैं। फिर हमने इसको नीचे की तरफ यहाँ पे निकालना है। ये देखिए, फिर हमने तागा इसमें इस तरीके से लंबा तागा इधर बीच में यहाँ निकालना है और यहाँ से यहाँ पे इस तरीके से निकालते हैं हम, और यहाँ से हमने सीधे यहाँ लेना है। तो हम पहले यहाँ बीच में लेते हैं और यहाँ से फिर यहाँ ले लेंगे इस तरीके से हम। ये देखिए, इस तरीके से। तो ये मुंह बन के हो गया है कंप्लीट। देखिए डॉग बन के हो गया है कंप्लीट। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये डॉग आपको कैसा लगा हो, कैसा लगा। और आप चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को like, subscribe and share ज़रूर कीजिएगा। Thank you.